अमेरिका के ह्यूस्टन में निवास कर रही इला प्रसाद हिंदी कहानी और कविता विधाओं में सृजन कर हिंदी साहित्य को समृद्ध कर रही हैं। अमेरिका प्रवास करते हुए भी हिंदी भाषा और साहित्य का वो प्रत्यक्ष और परोक्ष दोनों रूपों में ही सक्रियता से प्रचार प्रसार कर रही हैं। Aaj Suniye उनकी लिखी हुई कहानी सेल, मेरी जुबानी। मैं हूँ सीमा सिंह। सुमी गौर से अखबार के पन्ने पलट रही है। इस सब डिवीज़न में सिर्फ वे ही हैं जो अखबार खरीदते हैं, वरना अखबार खरीदने में यहाँ लोग पैसे खर्च नहीं करते। जब कोई बड़ी सेल आती है तो अल सुबह गैस स्टेशन पर जाकर कूपन उठा लाते हैं। आखिर कूपन ही तो चाहिए ना, सेल के कूपन, नहीं तो फिर अखबार खरीदने की ज़रूरत क्या है। सुमी को भी लगता है लोग ठीक ही करते हैं, किसे वक्त है अखबार पढ़ने का। रवीश को वो बार बार टोकती भी है, सारा समय तो ऑफिस में बीत जाता है, कभी तो पढ़ते नहीं, इंटरनेट पर खबरें देख ही लेते हो, टीवी है ही, फिर घर में कचरा जमा करने की क्या ज़रूरत है। दो कूपन भी उपयोग में आए तो अखबार की कीमत अदा हो गई ना। मैं पैसों की बात नहीं कर रही, सुमी सफाई देती है। अमेरिका में इतने वर्ष बिता कर भी वो पैसों और रुपयों की ही बात करती है, डॉलर बोलना नहीं सीख पाई। कल थैंक्स गिविंग सेल है, लोग सुबह चार बजे से दुकानों के बाहर खड़े हो जाएंगे, सबकी लंबी लंबी लिस्ट होगी, फिर अगले दिन अखबारों में उनकी तस्वीरें होंगी, वक्तव्य होंगे, उसने इतने सस्ते में ये ख़रीदा और उसने वो। बेस्ट बाई में सबसे ज़्यादा भीड़ थी या सर्किट सिटी में। मौसम की सबसे ज़्यादा सेल कहाँ हुई और वो पिछले सालों से तुलनात्मक रूप में ज़्यादा थी या कम, वगैरह वगैरह। ये साल की सबसे बड़ी सेल है। सच पूछो तो साल भर यहाँ सेल लगी रहती है, हर चीज़ की, मिट्टी से लेकर टेलीविज़न तक सब कुछ बिकाऊ है यहाँ। कभी कभी सुमी को लगता है पूरा अमेरिका एक बहुत बड़ा बाज़ार है, हर चीज़ बिकाऊ है यहाँ और सेल पर है। Fifty percent off, seventy five percent off, buy one get one free. स्थायी तो जीवन में जैसे कुछ है ही नहीं। यहाँ लोग बहुत जल्दी ऊब जाते हैं, थोड़े थोड़े समय पर नई चीज़ें खरीदते रहते हैं। पाँच साल में कार बदल ली, दस साल में घर। तुम भी चाहो तो गराज सेल लगाकर अपने पिछले साल खरीदे कपड़े वगैरह बेच सकती हो, रवीश ने बताया था। मैं क्यों बेचने लगी, वो चिहुकी। नए ले लेना, रवीश ने चिढ़ाया। एक नया पति ना ले लूँ, बोर हो गई हूँ मैं तुमसे भी, उसने बनावटी गंभीरता से कहा। रवीश ने कसकर एक धौल जमा दी थी। सुमी को पता है गराज सेल यानी अपने घर के गराज के बाहर दुकान लगाकर बैठ जाओ। पूरे सब डिवीज़न में नुक्कड़ों पर, हो सके तो सब डिवीज़न के बाहर खुलती मुख्य सड़क पर और तमाम मित्रों परिचितों के बीच अग्रिम लिखित अलिखित सूचना दे दो, चिपका दो। पहली बार जब अपने मैक्सिकन पड़ोसी की सेल देखी थी तो अजीब लगा था, अब सब सामान्य लगता है। लोगों के हर रोज़ बदल जाते हैं रिश्ते भी।
शुरू शुरू में जब नई नई अमेरिका आई थी तो उसे बड़ा मज़ा आता था। उसे याद है वो चकित रह गई थी कि कूपन भरकर भेज देने से इतनी सारी चीज़ें मुफ्त में अपनी हो जाती हैं। उसने उस साल घूम घूम कर खूब खरीदारी की थी, उन तमाम चीज़ों की जो बाद में उसकी हो जाने वाली थी। ढेर सारी अनाप शनाप चीज़ें जिनकी उसे बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं थी, बस मुफ्त का पाने का मज़ा। केवल लिपस्टिक, नेल पॉलिश वगैरह ही ढेर सारे जमा करने पर भी बेकार नहीं होने वाले थे। जब वो भारत जाएगी तो अपने मित्रों परिचितों को बांट देगी। फिर अगले कई दिनों तक वो कूपन भर भर कर भेजती रही थी और आश्चर्य, पैसे आए भी थे। ये इस तरह मुफ्त में चीज़ें क्यों देते हैं, उसने रवीश से पूछा था। इसलिए कि इन्हें पता है कि आधे लोग कूपन भरकर भेजना भूल जाएंगे अपनी अति व्यस्त दिनचर्या में। कूपन भेजने की तारीख होती है, उस दिन तक नहीं भेजा तो बेकार। दूसरी बात, पुराना माल क्लियर करना है और फिर यदि इनकी चीज़ें तुम्हें पसंद आ गईं तो अगली बार सेल ना होने पर भी तुम खरीदोगी। यहाँ ग्राहक बनाने की होड़ है। हाँ, जैसे कि मुझे उस सीरियल की आदत पड़ गई है और मैं वही खाती हूँ, सेल तो नहीं होती हमेशा। तुम समझदार हो रही हो, रवीश मुस्कुराए। अब सुमी का जोश ठंडा पड़ गया है। घर में ज़रूरत की तमाम चीज़ें जुटा चुकी है वो सेल में खरीद खरीद कर। सच तो ये है कि सेल में चीज़ें खरीदने की ऐसी आदत पड़ चुकी है उसे कि ज़रूरत होने पर भी वो तब तक टालती रहती है जब तक वे चीज़ें सेल में ना आ जाएं। यहाँ तक कि हर सप्ताह सारी दुकानों के सेल के कागज़ में सब्जी के दामों की तुलना कर वो तय करती है कि इस सप्ताह फूड टाउन जाएगी या फिएस्टा या कहीं और। इतनी बड़ी दुकानें, एक सब्जी खरीदने जाओ तो चल चल कर पैर दुख जाते हैं। अब आदत पड़ गई है। यहाँ तो ये हाल है कि लोग लोन लेकर पढ़ाई करते हैं। लोन में घर, कार और ज़रूरत की तमाम चीज़ें, मसलन सोफ़ा, पलंग, टीवी वगैरह खरीदते हैं। लोन लेते हैं शादी करने के लिए, बच्चे पैदा करने के लिए, फिर बच्चों के खर्चे। यूँ समझ लो कि एक अंतहीन सिलसिला जो दिवालिया होकर सड़क पर आ जाने पर ही ख़त्म होता है। सुमी इनके जैसी नहीं बनना चाहती। शुरू में ये सब समझ में नहीं आता था। वो समझ नहीं पाती थी कि उसके घर मात्र घास काटने के लिए आने वाले होजे इतनी बड़ी गाड़ी कैसे चलाता है। वो गाड़ी तो उसकी अपनी है, नई भी है। वो इतने बड़े घर में रहता है। सुमी का अपना घर तो उससे छोटा है। एक दिन डरते डरते रवि से बोली, अपना होजे बहुत अमीर है ना? हाँ, तुमसे तो ज़्यादा है, है ही। सुमी का मुंह छोटा सा हो गया। रवीश की समझ में आया, हंसे, फिर उसे सहलाते हुए से बोले, बस इतना है कि तुम्हारा घर अपना है, कोई लोन नहीं है और वो अगले कई सालों तक लोन भरेगा। घर का?
घर का, कार का, सब कुछ का। आम अमेरिकी गले तक कर्ज में डूबा हुआ होता है। तब से सुमी प्रभावित नहीं होती। किसी का बड़ा सा घर देखती है तो सोचती है, क्या पता किस नौकरी में है, कितने कर्जे में है, कितना बड़ा लोन है। शादियों के सूट तक लोग भाड़े पर लेते हैं। टैक्सीडो पहनने का रिवाज जो है, सुमी को नहीं चाहिए ये सब। ना ही उसे चार बजे सुबह उठकर लाइन में लगना है, ना गैस स्टेशन से अखबार के कूपन जमा करने हैं। वो अपने छोटे से घर में छोटी छोटी सहूलियतों के बीच खुश है, लेकिन तब भी कुछ खलता है। बेटियां बड़ी हो रही हैं, तुमुल नौकी होने को आई, तनुज छः की। इनके लिए जब वो कपड़े खरीदने जाती है और सेल के बावजूद उनकी ऊंची कीमत देखकर रुक जाती है, तब बहुत खलता है। और बच्चों को कहाँ समझ है। तनु को रोली की लेक्सस कार अच्छी लगती है। कितनी बड़ी है ना मॉम। तो क्या हुआ तनु, अपनी कोरोला भी तो अच्छी है, हम सब कितने आराम से बैठते हैं। तनु ने उसे सीधी आंखों से देखा, मानो कह रही हो, क्यों झूठ बोलती हो मॉम। सुमी आजकल परेशान रहती है। यहाँ किसी की नौकरी स्थायी नहीं होती, कैसे भरोसा करे। ऊपर से कंपनियां गधे की तरह खटाती हैं, हर महीने यहाँ वहाँ टूर पर जाना। रह जाती है अकेली सुमी, घर और बच्चियों को संभालती, उन्हें स्कूल ले जाती, वापस लाती। रवीश की अनुपस्थिति में सप्ताहांत में उन्हें यहाँ वहाँ घुमाती, चकर गिन्नी सी घूमती रहती है। इस सब के बावजूद उन दोनों ने जोड़ जोड़ कर इतना जुटा लिया है तो वो कम नहीं है। घर अपना, कार अपनी, सब कुछ तो है और सारे लोन चुक चुके हैं। इससे आगे चाहिए क्या? अब बस इन दोनों की चिंता है, लेकिन इन बच्चों को कौन समझाए। अमेरिका की उपभोक्ता संस्कृति में पल बढ़ रही उसकी बच्चियां रोज़ ही कुछ देख आती हैं, कुछ सुनाती हैं। अमेरिकी हो रही हैं ये। सुमी सोचती है रोके तो कैसे, और रोकना मुनासिब है क्या? कहीं हीन भावना की शिकार ना हो जाएं उसकी बच्चियां। इतनी बड़ी भी नहीं कि समझ सकें इतनी बड़ी बड़ी बातें, सोच सकें उस तरह जिस तरह सुमी सोचती है। उसे भी तो वक्त लगा था, बड़ी थी वो तो तब भी। शाम को खेल कर लौटी दोनों बच्चियां उसे उत्साह से बतला रही थीं। मॉम, मैक का जो टीवी है ना, उसका स्क्रीन 42 इंच है। सच, हैरी पॉटर देखने में बड़ा मज़ा आया, हम भी वैसा खरीदेंगे, है ना मॉम? सुमी के हाथ में सेल के पेपर हैं। उसने एक फैसला सा किया मिनटों में, बोली, हाँ बेटे, अभी थैंक्स गिविंग की सेल है ना, खरीदेंगे। बच्चों की आंखों में चमक आ गई। सुमी ने उन्हें करीब खींच लिया, लिपट गई वे उससे। वो देर तक उनकी कोमल बाहों को गले के इर्द गिर्द महसूसती रही। रात को उसने रवीश से कहा, मैं इस बार टीवी बदल डालूंगी। बेटियां बार बार दूसरों के घर देख आती हैं, उन्हें लगता है कि अपना टीवी बहुत छोटा है। तुम उन्हें समझाती क्यों नहीं? इस तरह तुलना करने की आदत पड़ गई तो कल को सब कुछ बड़ा चाहिए होगा इन्हें। बड़ा घर, बड़ी कार और अपने सिर पर बड़ा लोन। यहाँ शिक्षा कितनी महंगी है जानती तो हो, इनकी पढ़ाई का खर्च जुटाना मुश्किल हो जाएगा। रवीश खींच गया।
तुम परेशान क्यों होते हो? मैं थैंक्स गिविंग सेल में जाऊंगी। वो शांत थी। चार बजे सुबह उठकर? हाँ तो क्या हुआ? ठीक है जाना, मुझे मत उठाना, मैं नहीं आने वाला। जैसे मुझे कार चलाना नहीं आता। और जो टीवी अपने पास है उसका क्या करोगी? तुम गराज सेल लगा देना। मजाक मत करो, अपने बेडरूम में ले लेंगे। रवीश ने हथियार डाल दिए। सुमी अखबार देख चुकी है। सीयर्स में सबसे पहले आने वाले पांच ग्राहकों को बयालीस इंच स्क्रीन वाला टीवी डेढ़ सौ डॉलर में मिलेगा। डेढ़ सौ डॉलर तो वे खर्च कर ही सकते हैं। इस बार वो ज़रूर जाएगी। वो अधीरता से इंतज़ार कर रही है। घड़ी में तीन का अलार्म लगाया था, लेकिन वो पहले ही उठ गई। नींद कुछ ठीक से नहीं आई। क्या फ़र्क पड़ता है, एक दिन की बात है, कल सो लेगी। आधे घंटे की ड्राइव। वो सचमुच सुबह चार बजे सीयर्स के सामने थी। नवंबर की ठंड, मफलर से कान मुँह लपेटा और मोटे कोट की जेब में हाथ डालकर कार से बाहर निकल आई। गर्माहट का एहसास तब भी गायब था। वातानुकूलित घरों में रहने की आदत ने बहुत कमज़ोर बना दिया है। ये लोग कोई शेड क्यों नहीं बनाते? लाइन में खड़े खड़े दांत बज रहे हैं। अच्छा होता वो भी औरों की तरह एक कप कॉफ़ी उठा लाती। अभी तो खुशबू से ही गर्म होने की कोशिश कर रही है। टीवी लेकर घर जाएगी तो बेटियां खुशी से नाच उठेंगी। रवीश भी खुश ही होंगे, चाहे अभी नाराज़गी दिखा रहे हों। बस खुले आकाश के नीचे चार घंटे गुजार ले। यहाँ तो लोग पूरे हफ्ते भर इसी तरह खरीदारी करते हैं, सुबह से शाम तक। उसके लिए तो कुछ घंटों की बात है। आठ बजे दुकान खुल जाएगी, वो लाइन में तीसरी है, पांच टीवी हैं, उसे तो मिलना ही है। पीछे खड़ा नौजवान जोड़ा एक दूसरे से चिपका खड़ा है, गर्म कॉफ़ी के छोटे छोटे घूंट भरता हुआ। सुमी लाइन से निकलने का खतरा नहीं उठाना चाहती। पहली बार आई है, किसी को जानती नहीं, क्या पता जगह छिन जाए। नहीं तो स्टारबक कॉफ़ी पास में ही है। सुबह पाँच बजे से कॉफ़ी और ऐसे ही नाश्ते की कई दुकानें खुल जाती हैं इस सेल के मद्देनज़र। उन दुकानों में काम करने वाले ओवरटाइम कमा लेते हैं, सबका फ़ायदा। और जो इस तरह सेल लगाते हैं ये, उससे इनका अच्छा खासा विज्ञापन भी तो होता है। उसे याद आया जब आइकिया फर्नीचर का शोरूम उसके शहर में खुला था तो लोगों ने पहले पाँच हज़ार ग्राहकों को कुछ हज़ार के फर्नीचर मुफ्त देने की घोषणा की थी और लोग सप्ताह भर पहले से खुले में टेंट गाड़ कर बैठ गए थे। वो अखबार में रोज़ उनकी खबरें पढ़ती और उन पर तरस खाती। अब कुछ कुछ समझ में आ रहा है कि कैसे लाइन में खड़े होते हैं लोग, जब वो खुद ऐसी एक भीड़ का हिस्सा बनी खड़ी है। कोई बात नहीं, अभी सुबह हो जाएगी, इतना भी क्या सोचना, क्या वो रोज़ रोज़ आने वाली है। दुकान खुली, सेल्स गर्ल ने मुस्कुराकर उसका स्वागत किया।
घटी हुई कीमत चुकाते हुए वो बहुत हल्का महसूस कर रही थी। हैप्पी थैंक्स गिविंग, उसने काउंटर पर खड़ी लड़की को प्रत्युत्तर में कहा। बाहर निकली तो धूप खिल चुकी थी। सुमी मुस्कुरा उठी। कभी कभी ऐसा भी होता है, अंदर भी धूप, बाहर भी धूप। टीवी लेकर वो यूं घर लौटी जैसे जंग जीत कर आई हो। बेटियां खुशी से नाच उठीं, रवीश भी मुस्कुराए। सुमी ने संतोष की सांस ली। सेल चलती रही। थैंक्स गिविंग से शुरू हुई सेल अब क्रिसमस की सेल में बदल गई, फिर आफ्टर क्रिसमस सेल। सुमी को कोई दिलचस्पी नहीं। वो बेटियों को खुश देखकर खुश है, रवीश उसे देखकर खुश हैं। घर में शांति है। टीवी देखती है तो अपने पर फख्र हो जाता है। सुमी विजेता की तरह घर में घूमती है। एक साल होने को आया। थैंक्स गिविंग की छुट्टियां हो गईं। सुमी के लिए थोड़े से दिन चैन के हैं। रवीश घर पर हैं, वो एक सप्ताह चैन से सोएगी। तुमुल आज का अखबार उठा लाई है। मॉम, पता है आजकल फ्लैट स्क्रीन एचडी टीवी की सेल चल रही है, पचास इंच स्क्रीन वाला। तुम अखबार में देखो ना। सुमी चुप। मॉम, पता है कार की भी सेल होती है। ये तनुज थी। थैंक्स गिविंग में खरीद सकते हैं, है ना मॉम? मम्मा, तुम कुछ बोलती क्यों नहीं? बोलो ना कि हाँ खरीदेंगे। तनुज ने उसका हाथ पकड़कर खींचना शुरू कर दिया था। क्या बोले सुमी, इतनी अल्पजीवी होगी उसकी जीत, उसने कब सोचा था?
उपभोक्तावाद संस्कृत पे लिखी हुई इला प्रसाद की कहानी सेल अभी आपने सुनी। उम्मीद है कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।